प्रोसेस कहते हैं। और एक दो दिन के लिए फिर दोबारा से इसमें पानी लगाकर खेत को छोड़ दिया जाता है। देन उसके बाद जो सेकंड स्टेप है वो है सोइंग। सोइंग क्या करा जाता है? यानी बीज का सिलेक्शन, सिलेक्शन ऑफ सीड्स। अब किसान के लिए ये बड़ी समस्या है कि वो कैसा बीज सेलेक्ट करे। तो किसान कोशिश ये करता है वो ऐसा बीज सेलेक्ट करे जो कि अधिक से अधिक पैदावार उसे दे, यानी बेस्ट क्वालिटी ऑफ सीड्स वो अपने खेत में डालना चाहता है। इसके लिए भी वो जो आपके भारत सरकार है उसने कुछ जगहों पर खाद्य मंत्रालय बना रखे हैं और उसमें वो बीजों के आइडेंटिटी, यानी इस बीज को इस मिट्टी में बोने से फ़ायदा होगा, इसके लिए ये वाला खेत सही है, इस तरह की मिट्टी सही है, इन सब की जानकारी वो समय-समय पर देते रहते हैं। और फ्रेंड्स, आपने टीवी पर एक प्रोग्राम देखा होगा जिसे हम कृषि दर्शन के नाम से जानते हैं। उसमें किसानों को, फार्मर्स को इसी के बारे में जानकारी दी जाती है कि किस तरह की मिट्टी में किस तरह का बीज बोना चाहिए। और इसका एक सिंपल सा टेस्ट भी होता है कि अगर अपने पास जो उसके पास जो सीड्स है उस सीड्स को वो पानी में डाले और पानी में डालने के बाद जो बीज पानी में ऊपर आ जाते हैं, फ्लोट कर जाते हैं, वो सीड्स बहुत अच्छी क्वालिटी के नहीं होते हैं। लेकिन जो पानी के नीचे बैठे रहते हैं पानी में, वो अच्छी क्वालिटी के होते हैं। उनको सुखाने के बाद वो अपने खेत में इस्तेमाल कर सकता है। सेकेंड टॉपिक आता है हमारा एडिंग मैन्योर एंड फर्टिलाइज़र। यानी जो किसान है, यानी जो फार्मर है, वो अपने खेत में जो अपने उसने बीज बोए हैं उसमें न्यूट्रिएंट को सही मात्रा में पहुंचा सके, इसलिए वो अपने उस खेत में मैन्योर और फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करता है। मैन्योर जो है वो प्लांट्स और एनिमल के वेस्ट मटेरियल से तैयार होता है और जो फर्टिलाइज़र है वो एक केमिकल सप्लीमेंट है जो खेतों में मिट्टी में न्यूट्रिएंट की कमी को पूरा करता है। यानी इसे हम बाहर से खरीदते हैं फर्टिलाइज़र को, और मैन्योर को किसान अपने पास ही अपने बड़े-बड़े घरों में जब एक जगह पर जो मरे हुए जीव जंतु होते हैं साइड में बंद कर।